सब्सक्राइब कीजिए यहिंदी उर्दू शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपके विंडोस 10 PC या फिर आपकी विंडोस 10 लैप्टॉप में find my device feature को कैसे setup करते हैं सु कैसे turn on करते हैं और सु कैसे use करते हैं यह सब सारी चीजें इस वीडियो में सीखने वाल हैं उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है आपकी विंडोस 10 की settings open करना है विंडोस की hold कीजिये और IPRESS कीजिये यह shortcut की से आप Windows settings को open कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं update and security तो फिर सक लिक कीजिये और उसके बाद दोस्तों left panel में आपको एक option मिल जाएगा find my device उसपे click कीजे तो सबसे पहले आपको करना है तो आपका Microsoft account जो है आपके PC में login करना पड़ेगा तभी जाके आप जो है दो सो find my device feature को आप setup कर सकते हैं अगर आपके पास Microsoft account नहीं है तो आपको create कर लेना पड़ेगा तो जैसे के मेरे पास जो दो सो Microsoft account है तो जैसे आप आप देख सकते हैं तो साइन इन विद यूर Microsoft account to use और चेंज find my device उसपे click कीजे और यहां से जो है आप अपना Microsoft account sign-in कीजे अगर आपके पास sign-in पहले से ही है यह step जो है आप skip कर सकते हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो सब्सक्राइब कर लेना हो तो सब्सक्राइब कर लेना हो तो आपका Microsoft account completely login होने के बाद फिर से भैक जाए है find my device में ही आई है और जस्ट यहां पे अभी सब्सक्राइब कर लेना है तो और एक चीज़ आपकी ध्यान में रखने है दोस्टाइब करते हैं उसके अंदर आप आपका इंटरनेट कनेक्शन जो एक्सेस रहना चाहिए तभी जाकि जो दोस्ता आप find my device का फ्यूचर यूज़ कर सकते हैं अगर आपका PC लैप्टॉप कहीं पर गुम हो जाता है तो आप इस फीचर की मदद से जो कहीं से भी आपका Microsoft account login करके आप अपने PC लैप्टॉप को ट्रैक कर सकते हैं अभी उसको कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूं तो जस्ट आपको सबसे बिले इसको सेट अप कर लेना है इस तरीके से और उसके बाद इसको क्लोज किजिए अगर आप इसको ट्रैक करना चाहरे है तो आपके PC लैप्टॉप को तो जस् और आपको सिंपल से यहां पे Microsoft account की जो official website रहती है दोस्तों वो आपको open कर लेना है इस तरीके से और यहां पे फिर से आपको Microsoft account login करना पड़ेगा तो just sign in पे क्लिक कीजे इस तरीके से दोस्तों अभी मैंने जो है मेरा Microsoft account account का address और password इंटर किया है जहां पे आपने जो है दोस्तों find my device feature setup किया था जो PC में अगर आप वो PC का अगर आपको track करना है वह Microsoft account यहां पर आपको login करना पड़ेगा कहीं से भी आप उसको track कर सकते और उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों devices तो just devices पे क्लिक कीजे और उसके बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं find my device तो just click कीजे जो भी PC laptop में जो है दोस्तों आप अपने Microsoft account से find my device का जो feature है setup क्या है वो सारे desktop laptop से यहां पर आपको शो करेंगे तो अगर आपको इसको track करना है तो just click कीजे और just find पर click कीजे तो हर एक और में जो है जो है दोस्तों आपने अपने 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 device का future वहाँ पर आपको internet connection कंबल सरी रहना चाहिए तभी चाहिए जो है दोस्तों इसका location ही find out कर लेगा आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो भी location है वह यहाँ से जो है दोस्तों आप easily कहीं से भी ताइब ही से जोसे ही जो जोसे हैं मोरे कि कि दोग यहाँ है जो में हमक्तों का को आप है जोसे है जो में अपने आप हैं ताइ़ झाप हैं है ताइ़ टी।